Hello students, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को संघ सीलेंट्रेटा के बारे में बताएंगे, जिसके अंतर्गत सीलेंट्रेटा को दूसरे किस नाम से जाना जाता है, इस शब्द का अर्थ क्या होता है, सीलेंट्रेटा की परिभाषा क्या है, इसका संक्षिप्त इतिहास, संघ सीलेंट्रेटा के प्रमुख लक्षण तथा सीलेंट्रेटा संघ के कुछ प्रमुख जंतु और उनका आवास, आकार, आकृति तथा संरचना के बारे में डिटेल में बताएंगे। तो जानने के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। संघ सीलेंट्रेटा को निडेरिया भी कहते हैं। निडेरिया या नाइडेरिया का अर्थ है दंश कोशिका धारक।
और
सीलेंट्रेटा में सील का अर्थ है होलो अर्थात खोखला और इंट्रॉन का अर्थ है गट या इंटेस्टाइन अर्थात आंत। कुल मिलाकर कहा जाए तो इन जंतुओं में देह भित्ति से घिरी खोखली आंत अर्थात सीलेंट्रॉन नामक गुहा होती है, जिसमें भोजन का पाचन होता है और पचे हुए भोज्य पदार्थों का वितरण होता है। अर्थात देह गुहा आहार नाल का कार्य करती है, इसीलिए इस गुहा को जठर वाहिनी गुहा भी कहते हैं। अब इस संघ की परिभाषा जान लीजिए। जिनके शरीर की सममित अरीय या रेडियल होती है और शरीर का गठन केवल ऊतकीय स्तर का होता है, सीलेंट्रेटा कहलाते हैं। अब इस संघ का संक्षिप्त इतिहास बता देता हूं। अरस्तु को सीलेंट्रेटा प्राणियों के डंक मारने की प्रकृति यह स्वभाव मालूम था, इसीलिए इन्हें निडी नाम दिया। ल्यूकर्ट ने इनके स्पंजों के लिए सीलेंट्रेटा संघ बनाया। बाद में हैचेक ने इस संघ को पोरीफेरा, नाइडेरिया और टीनोफोरा संघों में पृथक किया, बांटा। अब आप लोगों को संघ सीलेंट्रेटा के प्रमुख लक्षणों के बारे में बता देता हूं। पहला लक्षण है यह स्पंजों से कुछ अधिक विकसित जंतु होते हैं। दूसरा है यह सरल जंतु हैं जिनमें ऊतक बनने की प्रारंभिक अवस्था होती है।
अगला है, यह जंतु अरीय सममिति तथा द्विस्तरीय होते हैं, अर्थात बाहरी स्तर एपिडर्मिस तथा भीतरी गैस्ट्रोडर्मिस होता है। अगला, इनके मुख के चारों ओर स्पर्शक या टेंटिकल्स पाए जाते हैं। अगला है, इनमें लैंगिक तथा अलैंगिक दोनों प्रकार का जनन पाया जाता है। अगला है, इनमें दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं जो आधार से चिपकने, आत्मरक्षा तथा भोजन पकड़ने में सहायता करती हैं। दोस्तों, यह एक विशेष लक्षण होता है इस संघ के जीवों में। अब दंश कोशिकाओं के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको बता देता हूं। दंश कोशिकाएं केवल सीलेंट्रेटा संघ जंतुओं में ही पाई जाती हैं, यानी केवल इस संघ के जंतुओं में ही ये दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं और किसी में नहीं, जो शरीर के एक्टोडर्म स्तर में होती हैं। इनके अंदर विषैले पदार्थ से भरा हुआ एक कोष निमेटोसिस्ट होता है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, यह एक दंश कोशिका का चित्र हमने बनाया है। इसका अगला सिरा लंबा व खोखला सूत्रनुमा होता है। दंश कोशिका के दबने पर यह सूत्र बाहर निकलकर शत्रु के शरीर के अंदर घुसकर जहर पहुंचा देता है। अर्थात जब यह दंश कोशिका दबती है तो ये सूत्रनुमा या धागा जो है ये निकल करके बाहर शत्रु के शरीर के अंदर चुभ जाता है और जहर अपना उसी में डाल देता है। अब आप लोगों को इस संघ के कुछ प्रमुख जंतुओं के नाम बता देता हूं। हाइड्रा, जेलीफिश और फाइसेलिया, सी एनिमोन आदि प्रमुख जीव संघ सीलेंट्रेटा के अंतर्गत आते हैं। अब इनमें से कुछ प्रमुख जंतुओं का वर्गीकरण, आवास, आकृति, आकार और संरचना के बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहला जीव है हाइड्रा। इसकी उम्र अज्ञात है, इसीलिए कुछ लोगों का मत है कि हाइड्रा अमर जीव है। वैज्ञानिकों के अनुसार हाइड्रा में मूल कोशिकाएं लगातार विभाजित होकर नई कोशिकाएं बनाने में सक्षम होती हैं, इसीलिए हाइड्रा के शरीर में लगातार नई कोशिकाओं के निर्माण से वह सदा एक सा बना रहने में सक्षम होता है। यह स्वच्छ जल में पाया जाता है। यह द्विस्तरीय होता है, अर्थात इसकी देह भित्ति जो होती है द्विस्तरीय होती है। शरीर लंबा बेलनाकार होता है, मुख पर स्पर्शक लगे होते हैं। इन्हीं स्पर्शकों में दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं। इनमें पुनरुद्भवन की क्षमता होती है।
तो ये तो हुआ हाइड्रा। अब आते हैं सीलेंट्रेटा संघ के अगले प्रमुख जंतु फाइसेलिया पर। तो पहले इसका वर्गीकरण जान लेते हैं। जगत एनिमेलिया, संघ सीलेंट्रेटा, वर्ग हाइड्रोजोवा, गण साइनोफोरा, वंश फाइसेलिया। यह समुद्र की सतह पर निश्चल उतराती या तैरती हुई पाई जाती है। यह लगभग पांच से बीस सेंटीमीटर लंबी बहुरूपी कॉलोनियों में होती है और देखने में उल्टे जंगी जहाज़ जैसी दिखाई देती है। इसीलिए इसे पुर्तगाली युद्धपोत के नाम से भी जाना जाता है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, प्रत्येक कॉलोनी में जल सतह पर गैस से भरा एक वायुकोश होता है। इसके सिरे शंक्वाकार होते हैं। इसमें ऊपरी तल पर बीच में पालनुमा कड़ा उभार होता है, जिसे क्रेस्ट कहते हैं। ये वाला वायुकोश के नीचे चार प्रकार के जॉइंट्स या जीवक गुच्छे लटके होते हैं। पहला गैस्ट्रोजॉइट्स, इसमें मुख होता है परंतु स्पर्शक नहीं होते, ये भोजन को पचाते हैं। दूसरा डैक्टाइलोजॉइट्स, इनमें मुख नहीं होता है परंतु लंबे स्पर्शक होते हैं ये वाले, जो अपनी दंश कोशिकाओं द्वारा शिकार को पकड़ने तथा सुरक्षा का काम करते हैं। अगला है ब्लास्टोस्टाइल्स या गोनोजॉइट्स, ये मुख व स्पर्शक रहित शाखान्वित डंठलों की भांति के पॉलिप होते हैं। अगला है गोनोफोर्स, ये छोटे छोटे लैंगिक प्रजनन सदस्य होते हैं जो अंगूर के गुच्छों की तरह लटके रहते हैं। यहाँ पर आप लोगों को एक बात बताता चलूं, जो लोग किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और बायो उनके सब्जेक्ट में है तो वह लोग मेरा वीडियो पूरा अंत तक ध्यान से जरूर देखें, क्योंकि इनमें से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कंपटीशन में पूछे जाते हैं। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।